देखिए, फिर लगता है वो बातें भूल गए। पिछले कई दिनों से लोकसभा का सत्र चल रहा है और देश के प्रधानमंत्री देश में है। ये लगता है कि Nitish Kumar जी को भूलने की आदत हो गई है। अब बिहार में हमको लगता है कि अब संवैधानिक संकट खड़ा होता जा रहा है कि नीतीश जी कोई ये याद याद ही नहीं है कि कल प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे, कोई दूसरा नहीं बोल रहा था। अविश्वास प्रस्ताव पर स्वयं प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे। इसका मतलब उनका याददाश्त पूरी तरह समाप्त हो गया है। अब हमको पूरी तरह हम लोगों को चिंता करनी पड़ेगी कि आज शहीद दिवस है, देश के लिए जिन्होंने प्राणों की आहुति दी, हम लोग आज संकल्पित होना चाहते हैं कि देश को श्रेष्ठ बनाना है। और आज पूरी भारतीय जनता पार्टी की जो नई टीम है, पूरा नए जोश के साथ अब Nitish Kumar जी को राजनीतिक तौर पर पूरी तरह समाप्त करने के लिए 24 और 25 की लड़ाई हम जीतेंगे, इसकी पूरी तैयारी शुरुआत कर रहे हैं।
Tejashwi Yadav ने कहा है कि जिस तरह से बिहार की सत्ता से आप लोगों को बेदखल किया गया था, उसी तरह 2024 में भी किया जाएगा।
कहा एजेंट लगाया हुआ था उस वक्त।
देखिए, Nitish Kumar जी अब अनपॉपुलर हो चुके हैं और Nitish Kumar जी अप्रासंगिक हो चुके हैं। अब वो किसी तरह का चुनाव लड़े, हम तो चैलेंज करते हैं मुख्यमंत्री जी, आपको दम है तो विधानसभा भंग कीजिए, लोकसभा चुनाव तो बाद में होगा, आज लोग विधानसभा भंग कीजिए और जनता के बीच चलिए, आपका भी जमानत जब्त कराने का काम बिहार की जनता के।
40 सीट पर हम लोग जीत जाएंगे 24 में सर।
अरे ये सपना देखने दीजिए, अब Nitish Kumar जी का खाता खुलने वाला नहीं है बिहार में।
को लेकर विवादित बयान दिया है,
एकदम दुर्भाग्यपूर्ण है, मैं घोर निंदा करता हूं। जिस तरह कांग्रेस पार्टी की मानसिकता महिला विरोधी है, वो स्पष्ट दिखलाता है कि इस देश में लोकतंत्र में कांग्रेस को भरोसा नहीं है। पंडित नेहरू के नाती होने से, इंदिरा गांधी जी के पोता होने से और राजीव गांधी जी के बेटा होने से सत्ता नहीं मिलने वाली है। और इसी के खिलाफ Narendra Modi जी ने अभियान शुरू किया है। ना तुष्टिकरण चलेगा, ना परिवारवाद चलेगा।
नीतू सिंह कह रही हैं कि फ्लाइंग किस देना होगा राहुल गांधी को तो 50 साल की बुढ़िया को देंगे।
अब इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण क्या होगा कि किसी महिला का अपमान कर रहे हैं। और ठीक ही किया था लोअर कोर्ट अहमदाबाद ने, हाई कोर्ट अहमदाबाद ने कि राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त की थी, ये उस लायक है ही नहीं कि लोकसभा में बैठ सके।